दोस्तों Indian Oil कॉर्पोरेशन का स्टॉक जब 100 के लेवल्स के पास में पहुंचा था तो काफी ज्यादा लोग बोल रहे थे यहां से 110, 115, इवन 120 भी काफी इजीली आता हुआ हमें देखने को मिल सकता है। तो इस वीडियो के अंदर बात करेंगे क्या Indian Oil के स्टॉक्स को भी बाय करना चाहिए या फिर नहीं, और ऐसी क्या सच्चाई की बातें हैं जो कि हम लोग यानी कि रिटेल इन्वेस्टर्स से यहाँ पे छुपाई जा रही हैं। आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। मैं हूं आरुष, आप देख रहे हैं FinoMedia By Aarush. दोस्तों Indian Oil कॉर्पोरेशन का जो स्टॉक है वो ऑलरेडी लास्ट छह महीने के अंदर में 18% के रिटर्न्स दे चुका है, जो कि छह महीने के हिसाब से काफी अच्छे रिटर्न्स हैं। अगर बात करें स्टॉक के प्राइस की तो 93 रुपीस के आसपास में ट्रेड हो रहा है। कंपनी की मार्केट कैपिटलाइजेशन 1,32,000 करोड़ की है। इस स्टॉक के अगर पीई रेशियो की बात करें यानी कि प्राइस टू अर्निंग रेशियो की, तो वो 5.37 का है। अब इससे आपको एक चीज पता लगेगी कि कंपनी जो है काफी कम वैल्यूएशन पे मिल रही है, मतलब as compare to its book value काफी ज्यादा सस्ते पे अभी जो है स्टॉक प्राइस ट्रेड हो रहा है, तो ये काफी अच्छा समय हो सकता है इसे बाय करने का। तो पीई रेशियो देख करके तो हमें यहाँ पे एक बाइंग अपॉर्चुनिटी नजर आती है कंपनी के अंदर। वहीं अगर आप कंपनी की बुक वैल्यू भी देखते हो तो 98.9 रुपीस के आसपास मिल जाती है आपको, जो कि इसके करंट मार्केट प्राइस से भी ज्यादा की है। तो बुक वैल्यू देख करके भी जो है हमारा एक बाइंग डिसीजन यानी कि एक बाइंग रिकमेंडेशन यहाँ पे क्रिएट हो रहा है। अगर हम बात करें कंपनी के डिविडेंड यील्ड की, 3.21% का कंपनी का डिविडेंड यील्ड है, जो कि आप कह सकते हो एक फेयर डिविडेंड है। आपको सालाना जो है 3.5% के आसपास का डिविडेंड मिल जाएगा यहाँ पे इन्वेस्ट करके, तो ये भी काफी अच्छी बात है। अगर बात करें कंपनी के रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड की, तो ये 8.16% का है। अब प्रॉब्लम यहीं पे आ जाती है, जो आरओसीई और आरओई होता है वो 12 टू 15% का एवरेज माना जाता है, एंड इतना बेंचमार्क तो अचीव करना ही चाहिए कंपनी को। तो यहाँ पे Indian Oil कॉर्पोरेशन का जो आरओसीई है वो 8.16% का है, जो कि एवरेज से भी कम है। एंड वही जो कंपनी का आरओई यानी कि रिटर्न ऑन इक्विटी है वो 7.17% का है, जो कि अगेन एवरेज से भी हमें कम देखने को मिल जाता है। तो ग्रोथ वाइज अगर बात करें तो लास्ट कुछ सालों के अंदर में कंपनी से हमें ज्यादा ग्रोथ यहाँ पे देखने को नहीं मिली है। अगर बात करें स्टॉक के फेस वैल्यू की तो टेन रुपीस की है। अब डेट टू इक्विटी रेशियो 1.07 का है। मैं आपको ऑलरेडी बता देता हूं, ज्यादातर जो भी सरकारी कंपनी यानी कि गवर्नमेंट फर्म्स होती हैं उनका डेट टू इक्विटी रेशियो काफी ज्यादा हाई होता है, बट Indian Oil कॉर्पोरेशन के साथ में ऐसा नहीं है। हाँ, रेशियो हाई है बट इतना भी ज्यादा हाई नहीं है। आप कह सकते हो एक फेयर इनफ आपको debt to equity ratio company का देखने को मिल जाता है, because जितना कंपनी के पास डेट है ऑलमोस्ट उतने के आसपास कंपनी के पास रिजर्व्स भी यहाँ पे मौजूद है। अगर हम बात करें कंपनी के फाइनेंशियल्स की तो यहाँ पे आपको एक काफी बड़ा कैच दिखाता हूं। लास्ट वन ईयर को मैं यहाँ पे कंपेयर कर लेता हूं आप लोगों के लिए। 2022 के अंदर अगर आप देखोगे तो कंपनी की जो सेल्स थी वो five lakh eighty nine thousand crore की थी, वहीं 2023 के अंदर में बढ़ करके eight lakh forty one thousand crore पे आ चुकी है। तो अगर आप देखोगे तो लास्ट वन ईयर के अंदर में जो कंपनी की सेल्स है उसके अंदर हमें एक मैसिव ग्रोथ देखने को मिला है। बट वहीं सेकंड एंड अगर आप यहाँ पे कंपनी का ऑपरेटिंग प्रॉफिट देखोगे तो 2022 में जहां पे ऑपरेटिंग प्रॉफिट 47,000 करोड़ का था, वहीं 2023 में घट चुका है एंड 30,000 करोड़ पे आ चुका है। अब सेल्स के अंदर इतना बड़ा इंक्रीज हमें देखने को मिला है, बट ऑपरेटिंग प्रॉफिट सेम भी छोड़ो, यहाँ पे नेगेटिव में, मतलब लास्ट ईयर के कंपैरिजन में कम आता हुआ हमें देखने को मिला है।
अब इसका जो मेन रीजन है वो है कंपनी के expenses, because last one year के अंदर में कंपनी के एक्सपेंसेस कुछ ज्यादा ही तेजी से बढ़े हैं। बट अगर आप हिस्ट्री भी चेक करोगे तो काफी बार ऐसा हुआ है कुछ सालों के अंदर जो कंपनी के एक्सपेंसेस होते हैं वो हमें इंक्रीज होते हुए देखने को मिलते हैं, बट लॉन्ग टर्म के अंदर में आने वाले टाइम के अंदर में कंपनी वापस से उन्हें कंट्रोल कर लेती है। तो यहाँ पे अगर आप फाइनेंशियल्स देखोगे तो आप इसे ये नहीं कह सकते हो कि कंपनी के फाइनेंशियल्स खराब हैं या फिर कंपनी के फाइनेंशियल्स वीक हैं, because सिर्फ एक ईयर के अंदर कंपनी के जो एक्सपेंसेस हैं वो हमें ज्यादा होते हुए देखने को मिले हैं, जो कि सीधी सी बात है आने वाले टाइम में डेफिनेटली कंपनी से कंट्रोल कर लेगी। पास्ट में भी काफी बार ऐसा हुआ है कंपनी के एक्सपेंसेस बढ़ जाते हैं, बट अगले एक से दो ईयर्स के अंदर में जो है फाइनेंशियल्स के अंदर अगर आप एक्सपेंसेस को देखोगे तो वो वापस नीचे आ जाते हैं एंड सस्टेन कर लेते हैं। तो इस वाले पॉइंट को आप इग्नोर कर सकते हो एंड कुछ इन्वेस्टर्स इसी चीज से आप कह सकते हो थोड़ा डर रहे होंगे इन्वेस्ट करने से। अगर हम बात करें कंपनी के नेट प्रॉफिट की, तो जहां पे 2022 के अंदर में कंपनी का नेट प्रॉफिट 25,000 करोड़ का था, वहीं 2023 में ये भी कम हुआ है एंड 11,000 करोड़ पे आ चुका है। अगेन ऑपरेटिंग प्रॉफिट कम हुआ है तो सीधी सी बात है कंपनी का नेट प्रॉफिट भी डिक्रीज होगा। बट जैसे जैसे कंपनी अपने एक्सपेंसेस के ऊपर में वर्क करेगी नेक्स्ट ईयर तक आई होप कंपनी जो है अपने एक्सपेंसेस को वापस से कम कर ले एंड जैसे ही कंपनी जो है अपने एक्सपेंसेस को कम करती है यहाँ पे वापस से कंपनी के नेट प्रॉफिट में हमें एक धमाकेदार जंप देखने को मिल सकता है। अब आइए एक बार कंपनी की बैलेंस शीट को देख लेते हैं। अगर आप यहाँ पे देखोगे तो कंपनी के रिजर्व्स हर साल काफी अच्छे से इंक्रीज हो रहे हैं। 2021 में जहां पे कंपनी के रिजर्व्स 1,02,000 करोड़ के थे, वहीं 2022 में बढ़ करके 1,24,000 करोड़ पे आ चुके हैं। बट वहीं अगर आप 2023 को देखोगे तो यहाँ पे कंपनी के रिजर्व्स ऑलमोस्ट आप कह सकते हो ना के बराबर ही बढ़े हैं, 1,25,000 करोड़ पे आए हैं। तो लास्ट वन ईयर के अंदर कंपनी के रिजर्व्स के अंदर में हमें कोई भी ज्यादा चेंज देखने को नहीं मिला है। But on the other hand company के जो बोरोइंग्स हैं, यानी कि जो कंपनी के लोन्स हैं या कह सकते हो जो भी उधार लिया हुआ है, वो लास्ट वन ईयर में 2022 में 1,32,000 करोड़ का था एंड 2023 में 1,48,000 करोड़ पे आ चुका है। तो कंपनी की जो बोरोइंग्स हैं वो ज्यादा तेजी से बढ़ रही हैं एज कंपेयर टू रिजर्व्स, और ये लास्ट वन ईयर के अंदर में ही हुआ है। इससे पहले अगर आप देखोगे तो कंपनी के रिजर्व्स भी काफी तेजी से बढ़ते आ रहे हैं और कंपनी की बोरोइंग्स भी उतनी ही तेजी से बढ़ती आ रही हैं। बट इसी ईयर के अंदर में जो हमें देखने को मिला है कि कंपनी के रिजर्व्स थोड़े कम रह गए हैं कंपनी की बोरोइंग्स के कंपेरिजन में, एंड थोड़ा बहुत हमें यहाँ पे डिफरेंस आता हुआ देखने को मिला है। अगेन सीधी सी बात है, जब कंपनी दोबारा से प्रॉफिटेबल अच्छा प्रॉफिट जनरेट करने लगेगी, एक्सपेंसेस को कंट्रोल कर लेगी, तो रिजर्व्स वापस से कंपनी के यहाँ पे इंक्रीज होते हुए हमें देखने को मिलेंगे। फिलहाल के लिए आप कह सकते हो कि हाँ, कंपनी के पास बोरोइंग्स थोड़ी ज्यादा है रिजर्व्स के कंपैरिजन में। और साथ ही साथ मैं आपको बता दूं काफी ज्यादा बड़े बड़े फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस ने जो है यहाँ पे Indian Oil कॉर्पोरेशन के स्टॉक्स को 100, 110 एंड इवन 115 टू 118 तक के भी टारगेट्स देके रखे हैं। एंड ऑलरेडी ये स्टॉक जो है 100 के लेवल से एक बार रिजेक्शन ले चुका है। तो आने वाले टाइम में काफी हाई एक्सपेक्टेशंस है, अगर ये स्टॉक 100 का लेवल ब्रेक करता है तो 110 टू 115 तक इजीली जाता हुआ देखने को मिल सकता है। ऑल ओवर अगर कंपनी में देखें तो कोई भी कमी हमें देखने को नहीं मिलती है। ऊपर से गवर्नमेंट बैक्ड कंपनी है तो आप कह सकते हो कि हाँ कंपनी में दम तो है, बट अभी के लिए आप थोड़ा सा वॉच रखिए कंपनी के ऊपर में। स्टॉक प्राइसेस अगर यहां से और करेक्शन लेते हैं तो उन्हें थोड़ा और करेक्ट होने दीजिए एंड वेट कीजिए एक परफेक्ट एंट्री लेवल का। बाकी आज के वीडियो के अंदर में इतना ही रखते हैं। अब अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो वीडियो को जरूर से लाइक कर देना, इस चैनल को भी जरूर से सब्सक्राइब कर दीजिएगा, because Finomedia के अंदर आपको ऐसे ही स्टॉक मार्केट से रिलेटेड कंटेंट देखने को मिलता रहेगा। चलिए मिलेंगे किसी और वीडियो के अंदर, टिल then bye.